पूरब जाए या पश्चिम जाए, वही कर्म के लक्षण। एयरपोर्ट पे ही Pakistan के नए वित्त मंत्री का गाली गलौज से स्वागत हुआ, वो भी अमेरिका में। वहीं दूसरी तरफ स्थिति बहुत खराब हो गई। जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं रातों रात अंधेरा ही अंधेरा छा गया है Pakistan के अंदर। जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा था तो वहीं दूसरी तरफ यूके की भारत ने क्लास लगा दी और डर के मारे यूके ने ले लिया बड़ा फैसला। जानेंगे क्या कुछ चल रहा है जियोपॉलिटिक्स में, आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। अभी आपको हम लोग एक वीडियो दिखाएंगे जिसमें Pakistan की सच्चाई निकलकर सामने आएगी। सबसे पहले तो ये जान लीजिए, Pakistan सरकार में वित्त मंत्री बदल गया है। इसाक डार इस वक्त वित्त मंत्री है और वित्त मंत्री बनते ही सबसे पहले वो पहुंच गया अमेरिका। अमेरिका में एयरपोर्ट पर जैसे उतरा वहां पर उसे गालियां पड़ने लगी और गालियां जब पड़ने लगी तो बदले में जो लाव लश्कर लेके ये पहुंचे थे, अपने साथ बहुत सारे लोगों को लेकर पहुंचे थे, उनमें से एक शख्स ने बहुत ही गंदी गंदी गालियां देनी शुरू कर दी। हालात ऐसे हो गए कि लग रहा था जैसे एयरपोर्ट पर ही मारपीट हो जाएगा। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये बंदा कोई आम शख्स नहीं है। अगर पोजीशन के हिसाब से देखें तो भले Pakistan इस पूरी दुनिया में अभी किसी गत का नहीं रह गया है, इसलिए उसके मंत्री भी कहीं सम्मान नहीं पाते हैं। हाल ही में एक मंत्री को चोरनी चोरनी भी कहा जाने लगा था और ये लंदन में हुआ था, जहां कॉफी शॉप में मरियम औरंगजेब को घेर लिया था लोगों ने और घेर कर चोरनी चोरनी के आरोप लगा दिए थे। और अब ये दूसरी बार है जब इस तरह का देखने को मिल रहा है। और आपको बता दें, यहाँ तक ही नहीं हुआ है, जब सऊदी अरब पहुंचे थे शहबाज शरीफ तो वहां भी चोर चोर के हंगामे हुए थे, आपको याद होगा। तो दरअसल Pakistan में इस वक्त स्थिति है बहुत खराब और आम लोगों का गुस्सा भी Pakistan की सरकार के ऊपर फूट रहा है। अब फूटे क्यों नहीं? Pakistan की सरकारों ने अपने आम जनता को ये बताया कि हम चीन के साथ जाएंगे तो खुश रहेंगे, हम अमेरिका के साथ जाएंगे तो खुश रहेंगे। अमेरिका के साथ जब रिश्ते बहुत अच्छे थे, Pakistan को डॉलर भर भर के मिला करते थे, तब उन लाल थैलियों को इस्तेमाल किया अधिकारियों ने, Pakistan के नेताओं ने दूसरे देशों में संपत्तियां खरीदने में, अपना बैंक बैलेंस बढ़ाने में, लेकिन Pakistan को कुछ नहीं मिला। ऊपर से चीन आया, जब चीन आया तो चीन तो जोंक ही बन गया। ये तो पूरे Pakistan को खाने के चक्कर में है। यहाँ पर कई जगहों पर चीनी सेना का बोलबाला भी होने लगा। लोगों ने देखा कि हमें कुछ भी नहीं मिल रहा है। दरअसल इसलिए कुछ नहीं मिल रहा है क्योंकि Pakistan में जो सत्ता पे बैठा है वही कुछ नहीं देना चाहता है। अब गुरुवार को क्या हुआ, पूरा Pakistan जिसमें राजधानी कराची भी है, आप समझ लीजिए Pakistan की शुरुआत हो गई, अचानक से बिल्कुल ब्लैकआउट हो गया, कहीं भी नहीं पहुंचने लगा बिजली, बिजली की आपूर्ति बाधित हो गई, लोग बेहाल हो गए। और किसी तरीके से एक जगह बिजली सप्लाई की जाती तो अगले एक घंटे के अंदर दूसरे जगह बंद हो जाती थी। पूरे Pakistan में ये स्थिति है। और आपको बता दें, ये बोल रहे हैं कि टेक्निकल फॉल्ट है, लेकिन समस्या ये है कि ये टेक्निकल फॉल्ट नहीं है। धीरे धीरे Pakistan तबाही की तरफ बढ़ रहा है और इसकी शुरुआत भी हो गई है। ऊपर से अब आप समझ लें, अमेरिका ने ऐसा कर दिया कि Pakistan को कोई जल्दी मदद भी नहीं देना चाहेगा। अमेरिका ने उजागर कर दिया कि हमने पैसे भेजे Pakistan, लेकिन Pakistan में भ्रष्टाचार इतना है कि अधिकारियों ने उन पैसों को खा लिया। ये एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक है। दुनिया के बाकी देश भी पैसे देने से हिचकेंगे और उन्हें लगेगा कि Pakistan में पैसे लगाना सबसे बड़ी मूर्खता है। खैर, जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ ब्रिटेन और भारत के बीच अभी सब कुछ ठीक नहीं है। सबसे पहली बात तो ये है कि जो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है, जो दिवाली तक साइन होने वाला था, वो दिवाली तक अब साइन होता हुआ नजर नहीं आ रहा है। और UK में जो नई बनी है लिज ट्रस पीएम, इनके काल में तो बिल्कुल भी नजर नहीं आ रहा है। जो विदेश मंत्री हैं उन्होंने तो अटपटा बयान दे दिया कि अगर एफटीए साइन होगा तो समस्याएं और ज्यादा बढ़ेंगी और माइग्रेंट्स आकर रहने लगेंगे, माइग्रेंट्स आकर रहेंगे तो यहाँ हमारे लिए दिक्कत होगी। मतलब यही दिखा कि फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन नहीं होगा। लेकिन दो साल इसके पीछे मेहनत किया गया और दो साल के बाद ये चीजें अगर निकलकर सामने आती हैं तो ये बिल्कुल सही नहीं है। तो भारत सरकार का एक्शन लेना तो बनता था, भारत सरकार ने तगड़ा वाला एक्शन लिया है, लेकिन उससे पहले अचानक से कोहिनूर पर ब्रिटेन की महारानी डर गई है और उसने एक बड़ा फैसला ले लिया है, क्योंकि क्वीन एलिजाबेथ द्वितीय के निधन के बाद परिवार में बदलाव हो चुका है। अब नए राजा किंग जॉर्ज तृतीय हैं और उनकी पत्नी कैमिला नई रानी है। दोनों की ताजपोशी होने वाली है। आपको बता दें, ये ताजपोशी इनका धार्मिक कार्यक्रम है जिसके तहत इन्हें ताज पहनाया जाएगा। और अब तक लंदन में यही चीज रहा है कि जो ब्रिटेन की महारानी है उनको जो ताज पहनाया जाता है उस ताज में 105 कैरेट का जो बेशकीमती कोहिनूर लगा हुआ है, ये कोहिनूर भारतीय है। अब इसे लेकर डर लगने लगा है रानी को। जिस तरीके से माहौल बना हुआ है, उनके आसपास राजनीतिक संवेदनशीलता आ गई है और ऐसा देखा जा रहा है, खास करके भारत को लेकर घबराहट देखी जा रही है। अब उनके विशेषज्ञ उन्हें बता रहे हैं कि आप कोहिनूर वाला अगर ताज पहनोगे तो इस ताज से भारत के लोग खफा होंगे और भारत के लोग खफा होंगे तो फिर माहौल और भी ज्यादा खराब हो जाएगा। अब आप समझ लीजिए कि ये एक ऐसा ताज है जिसे अब तक महारानी पहनती आई थी और अब इसे नई महारानी नहीं पहनना चाहती हैं सिर्फ और सिर्फ भारत की वजह से। हालांकि इसके लिए ये भी कहा जाने लगा, शाही परिवार ये मानता है कि ये हीरा शापित है। कहा जाता है कि शाही परिवार का कोई पुरुष सदस्य अगर इस हीरे को पहन लेता है तो उसके बुरे दिन शुरू हो जाते हैं, इसलिए पहन सकती है महारानी। लेकिन महारानी तो ये कह रही है कि हम नहीं पहनेंगे क्योंकि राजा को ये पसंद नहीं है। राजा को ये लग रहा है कि इससे भारत के खिलाफ एक संदेश जाएगा और भारतीय लोग फिर ब्रिटेन के खिलाफ प्रदर्शन करेंगे। खैर, इस वक्त जहां ये एक किस्सा हो रहा है कोहिनूर का, तो वहीं दूसरी बड़ी बात ये हो रही है कि इस ट्रेड एग्रीमेंट को लेकर भारत अब आक्रामक होता हुआ नजर आ रहा है। भारत ने भी अब यूके को ये चेतावनी दे दी है कि ठीक है, तुम फ्री ट्रेड एग्रीमेंट अगर नहीं करना चाहते हो तो 550 मिलियन डॉलर का जो हमने इन्वेस्टमेंट किया है वो इन्वेस्टमेंट भी हम नहीं करेंगे। दरअसल भारत ने इन्वेस्टमेंट कैसे किया है तो आपको बता दें, भारत ने कई सारी नई कंपनियों के द्वारा वहां पर ब्रांच ओपन करना, जिससे कि वहां के करीब दस हजार से ज्यादा लोगों को नौकरी मिले, प्लस भारत का भी अपना काम सुगमता से चले, ये रिश्ते बढ़ाने के लिए दिए थे, न कि रिश्तों को खराब करने के लिए। पर फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन नहीं होने से अब धीरे धीरे रिश्ते भी खराब होते नजर आ रहे हैं और दो साल भी भारत का बर्बाद होता हुआ नजर आ रहा है। तो अब भारत जैसे को तैसा करने में यकीन रखने लगा है। अगर यूके भारत के साथ ऐसा कर सकता है तो भारत भी इसका रिप्लाई दे सकता है। वैसे आपको क्या लगता है, भारत अब बिल्कुल सही दिशा में चल रहा है या नहीं? comment कर अपनी राय जरूर बताएं।